हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from Mumbai division. दोस्तों, जैसे जैसे फाइनेंशियल ईयर एंडिंग नज़दीक आती है, मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च, वैसे वैसे सारे लोग अपनी इन्वेस्टमेंट और टैक्स प्लानिंग में जुट जाते हैं, ढूंढने लगते हैं कि ऐसी कौन सी इन्वेस्टमेंट्स है जहां पे हम मैक्सिमम टैक्स प्लानिंग या टैक्स सेविंग कर सकते हैं। ये तो वही हुआ कि जब एग्ज़ाम की डेट्स डिक्लेयर होती है तब बच्चे एग्ज़ाम की तैयारी में जुट जाते हैं, तब तक पूरा साल वो कुछ नहीं करते। कई लोगों ने हमें रिक्वेस्ट की है कि LIC में कितनी पॉलिसीज़ है और उनके क्या बेनिफिट्स है, इसके बारे में संक्षिप्त में कुछ बताइए, जिसके लिए ये आज का प्रयास हम करने जा रहे हैं। क्योंकि मैक्सिमम लोगों को दो, चार या छः पॉलिसीज़ LIC की मालूम होती है, मगर उन्हें ये मालूम नहीं होता कि LIC में हर ज़रूरत के लिए LIC ने पॉलिसी बना रखी है। आइए आज जानते हैं LIC के पास टोटल कितनी पॉलिसीज़ है और उनका क्या योगदान होता है हमारे जीवन में। Friends, before we go to the various plans of LIC, मैं आपको एक अहम बात बताना चाहता हूँ। कोई भी पॉलिसी लेने से पहले या इन्वेस्टमेंट शुरू करने से पहले ये अपने आप से तय कर ले कि आपका पर्पस क्या है। क्या आपका पर्पस चाइल्ड एजुकेशन है या चाइल्ड मैरिज है या तो अपना ओल्ड एज पेंशन है। क्योंकि पर्पस अगर क्लियर रहा तो आपकी इन्वेस्टमेंट कंटिन्यूस होती रहेगी और आप गोल अचीव कर पाओगे। बट पर्पस ना रहने पर बहुत बार हमारी ये इन्वेस्टमेंट्स या जो पॉलिसीज़ की है ये टूट जाती है या तो बीच में ही रुक जाती है। फ्रेंड्स, LIC के पास आज की तारीख में 25 प्लान्स, 25 अलग-अलग पॉलिसीज़ अवेलेबल है और ये 25 पॉलिसीज़ LIC ने 9 अलग-अलग सेगमेंट में divide करके रखी है। सेगमेंट ए, इस सेगमेंट में होल लाइफ पॉलिसीज़ LIC ने दी है। इस होल लाइफ सेगमेंट में LIC के पास फिलहाल एक ही पॉलिसी अवेलेबल है जिसका नाम है जीवन उमंग। ये LIC का फिलहाल हॉट केक है। 10 में से 9 लोग ये पॉलिसी खरीद रहे हैं और इसका सबसे बड़ा कारण है 8% guaranteed and tax free returns to the customer.
जिन लोगों को पेंशन नहीं मिलने वाली, ऐसे सारे लोगों को ये पॉलिसी तुरंत ले लेनी चाहिए before LIC withdraws this plan और ये 8% कम होके कहीं तो 6, 5 या 4 टक्के पे आ जाए। उसके पहले सारे लोगों को ये प्लान में मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और ये प्लान सबसे फ्लेक्सिबल प्लान है। ज़्यादा से ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी, मैक्सिमम रिटर्न्स और life time increasing risk cover इस कारण बहुत फेमस हुआ है। सेगमेंट बी, इस सेगमेंट में सारे endowment type of plans LIC ने इकट्ठा कर रखे हैं। इस टाइप में सबसे पहला प्लान जो है उसका नाम ही है न्यू एंडोमेंट प्लान। ये LIC का काफ़ी पुराना प्लान है, एवरग्रीन प्लान है और इसे प्लेन वैनिला कहते हैं। मतलब ये प्लान आप प्लेन भी ले सकते हो या किसी के साथ मिक्स करके भी ले सकते हो। सिर्फ आपको तय करना है कि कितने साल के बाद आप कितना कैपिटल बनाना चाहते हो, ये इस प्लान के ज़रिए आप बना सकते हो। प्लान नंबर 2, जीवन आनंद। ये काफ़ी फेमस है इस स्लोगन से, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी। ये एंडोमेंट पॉलिसी का अपग्रेडेड वर्जन कहलाता है। इस पॉलिसी में पॉलिसी होल्डर को मैच्योरिटी के वक्त पूरी मैच्योरिटी दी जाती है और उसके अलावा बिना प्रीमियम भरे उसकी risk cover life time continue रहती है। इसका मतलब है after policy holders death nominee को एक एडिशनल सम एश्योर्ड भी मिलती है, जिस वजह से ये भी काफ़ी चलने वाला प्लान है। प्लान नंबर 3, jeevan laksha. ये एक LIC का यूनिक प्लान है। यूनिक इसलिए कि इस प्लान को प्रोविजनल प्लान कहते हैं, माने कि अगर आप कोई भी प्रोविजन करना चाहो तो इस प्लान के ज़रिए आप कर सकते हो। जैसे कि बच्चों का एजुकेशन हुआ, बच्चों की मैरिज हुई, आप इस प्लान के ज़रिए कर सकते हो, ताकि हम रहने के वक्त तो पैसा मिलता ही है, मगर हमारे न रहने के बावजूद बच्चों को उसी चीज़ के लिए पैसा मिलेगा जिस चीज़ के लिए इसका प्रोविज़न किया गया है। इसलिए बच्चों की एजुकेशन और मैरिज के लिए ये सबसे ज़्यादा चलने वाला और सबसे ज़्यादा डिमांडिंग LIC का प्लान है, जो शायद और कोई भी इंश्योरेंस के पास, इंश्योरेंस कंपनियों के पास नहीं। प्लान नंबर 4, jeevan labh. ये LIC का सेकेंड हाईएस्ट हॉटकेक है, माने कि जीवन उमंग के बाद ये प्लान सबसे ज़्यादा चलता है, क्योंकि जो लोग कम से कम पीरियड प्रीमियम भरना चाहते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पीरियड रिस्क कवर चाहते हैं, ऐसे लोगों के लिए, और जो लोग लमसम कैपिटल चाहते हैं ऐसे लोगों के लिए हाईएस्ट रिटर्न प्लान है।
Plan number 5 and 6, आधार स्तंभ और आधारशिला। आधार स्तंभ ये जेंट्स लोगों के लिए और आधारशिला ये लेडीज लोगों के लिए। ये दोनों प्लान बेसिकली निकाले गए हैं जिनका इनकम कम है और वो कम से कम प्रीमियम में ज़्यादा से ज़्यादा रिस्क कवर चाहते हैं, ऐसे लोगों के लिए। डेली वेजेस वर्कर्स, छोटे-छोटे कारखानों में काम करने वाले वर्कर्स, इन लोगों के लिए ये प्लान ज़्यादा से ज़्यादा ले लिए जाते हैं। नॉर्मली एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ये प्लान लेता है या घर मालिक अपने घर में काम करने वाले ड्राइवर, स्वीपर, काम वाली बाई, भाजी वाली बाई, फिश वाली बाई, इन लोगों के लिए ये प्लान ज़्यादातर चलता है। प्लान नंबर 7, बीमा ज्योति। ये LIC का लेटेस्ट प्लान है जो अभी-अभी 16 फरवरी को लॉन्च हुआ है। इस प्लान की खासियत, ये 1.25 टाइम्स रिस्क कवर करता है और आप जो भी पीरियड सिलेक्ट करोगे उसमें आपको 5 साल कम प्रीमियम भरना पड़ेगा, ऐसा ये प्लान है। इसकी दूसरी खासियत यह है कि इसको 5% guaranteed and tax free returns already declare किए गए हैं। Segment C, money back type of plan. इस सेगमेंट में 4 प्लान्स अवेलेबल है, जिसमें पहले 2 प्लान जो है वो LIC के evergreen plan, money back plan करके फेमस है। एक तो ये मनी बैक प्लान आपको 20 साल के लिए मिलता है या तो 25 साल के लिए मिलता है। यह प्लान सबसे ज़्यादा अगर फेमस है तो बिजनेस कम्युनिटी और महिला वर्गों में, क्योंकि यह हर 5 साल बाद आपको पैसा रिटर्न करता है, जो पैसा आप री इन्वेस्ट कर सकते हो या तो कोई काम के लिए यूज़ कर सकते हो, जिस वजह से इस प्लान को एवरग्रीन प्लान कहते हैं। Third plan is jeevan shiromani. ऊंचे लोग ऊंची पसंद। यह प्लान मिनिमम 1 करोड़ का ही आता है, 1 करोड़ के नीचे यह प्लान नहीं मिलता। यह स्पेशली डिजाइन किया गया है HNI मतलब हाई नेटवर्क इंडिविजुअल्स और NRI non resident Indian ऐसे लोगों के लिए, बट ये प्लान ओपन सभी लोगों के लिए है। इसकी खासियत यह है कि ये 1.25 टाइम्स आपकी रिस्क कवर करता है। इसमें 5% टू 5.5% गारंटेड रिटर्न्स दिए गए हैं और इस पॉलिसी में आखिरी 3 साल में आपको पैसा लगातार आते रहता है। इस प्लान में आपको 2 चीज़ें एडिशनल दी गई है, दैट इज लॉयल्टी एडिशन और क्रिटिकल इलनेस राइडर इस प्लान में इनबिल्ट है।
प्लान नंबर फोर, Bima shree, ये jeevan shiromani का स्मॉल वर्जन है। ये प्लान मिनिमम टेन लैक्स तक ही मिलता है, टेन लैक्स और टेन लैक्स के आगे लिया जा सकता है। बाकी ये पूरा का पूरा प्लान जीवन शिरोमणि जैसे ही चलता है, इसीलिए इसको स्मॉल वर्जन ऑफ jeevan shiromani भी कहते हैं। Segment D, children's plan. Children's plan में LIC के पास दो बहुत ही ब्यूटीफुल प्लान्स अवेलेबल है। Plan number one, children's money back policy, जिसमें बच्चों के हायर एजुकेशन और मैरिज प्रोविजन के लिए अठारह, बीस, बाईस और पच्चीस उम्र में उन्हें एक लमसम अमाउंट दी जाती है। प्लान नंबर टू, jeevan tarun, ये लेटेस्ट प्लान है बच्चे लोगों के लिए, जिसमें बच्चे की उम्र बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस इन वर्षों में उसे हायर एजुकेशन और मैरिज के लिए एक लमसम अमाउंट्स LIC देते जाती है। और ये दोनों भी प्लान में पीडब्ल्यूबी माने कि प्रीमियम वेवर बेनिफिट अवेलेबल है, जिसका बहुत इंपॉर्टेंस है कि पेरेंट ना रहने के बावजूद बिना प्रीमियम भरे ये पॉलिसीज चालू रहती है और बच्चों को जो प्रोविजन आपको देना था हायर एजुकेशन एंड मैरिज का, वो इसमें पूरा हो जाता है। दोस्तों, आज हमने आपको संक्षिप्त में LIC की सारी पॉलिसीज के बारे में जानकारी दी है। जल्द से जल्द अपनी ज़रूरतों को समझे, अपनी रिक्वायरमेंट निकाले, अपने एडवाइज़र की हेल्प ले और ज़्यादा से ज़्यादा LIC policy में निवेश करने की कोशिश कीजिए। इसके दो एडिशनल फ़ायदे, अगर आप ये निवेश थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले करते हो तो आपको इनकम टैक्स बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, मगर पूरे साल का बोनस भी आपके पॉलिसी में थर्टी फर्स्ट मार्च तक अगर आप निकालते हैं तो जमा करती है, जिस वजह से LIC का मैक्सिमम बिजनेस ये थर्टी फर्स्ट मार्च के पहले आ जाता है। दोस्तों, आज के लिए यहीं पे रुकते हैं। बाकी के सेगमेंट और पॉलिसी हम देखेंगे पार्ट टू में अगली बार। धन्यवाद, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।